हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। सुबह के बज रहे हैं 9। मैं लंच की तैयारी कर रही हूँ। यहाँ पे मैं ड्राई आलू की भाजी बना रही हूँ। चाय हम सब ने पी लिया है। आज मैं लंच में ज़्यादा कुछ नहीं बना रही हूँ, ड्राई भाजी और रोटी बना लूँगी सिंपल सा। आज हम सब लंच में यही करेंगे क्योंकि हम सबको कहीं निकलना है। दोपहर के 2 बज रहे हैं, हम सब ने लंच कर लिया है। फटाफट से मैंने सब काम को समेट दिया है। यहाँ पे मैं रेडी होने जा रही हूँ। सारे कपड़ों को मैंने निकाल के रख दिया है, बच्चों को भी रेडी कर दे रही। फिर मैं आपसे मिलती हूँ।
आज मैं अपने मायके जा रही एक हफ्ते के लिए, तो मैं वहीं से ब्लॉगिंग करूंगी और आप सबके साथ वहां की वीडियो शेयर करूंगी। वहां पे बहुत अच्छी अच्छी वीडियो बनाऊंगी और आप सबके साथ शेयर करने की कोशिश करूंगी। तो फ्रेंड्स, अपना प्यार ऐसे ही बनाए रखिएगा और मुझे सपोर्ट करिएगा। हेलो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हम सब जाने के लिए रेडी हो चुके हैं। मैं अपने मायके जा रही, वहाँ पे ही मैं ब्लॉगिंग करूँगी और आप सबके साथ बहुत सारी अच्छी अच्छी क्लिप ऐड करके शेयर करूँगी। आप सब इंजॉय करिएगा।
आप देख सकते हैं हम सब रेडी हो चुके हैं, बच्चे भी यहाँ पे रेडी हैं। अब हम सब निकलने वाले हैं, तो मैं घर को लॉक करती हूँ और फिर मैं वहाँ पे चल के आपसे मिलती हूँ। फ्लिपकार्ट से मैंने एक पार्सल मंगाया था, इसकी अनबॉक्सिंग करके मैं आपको दिखाती हूँ मैंने क्या मंगाया है। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ इसे ओपन कर दिया है। इसके प्राइस को मैं स्क्रीन पे मेंशन कर दूँगी और डिस्क्रिप्शन में इसके लिंक को दे दूँगी। अगर आप चाहें तो इससे परचेस कर सकते हैं। ये 199 में मुझे मिला है। ये मैबलिन का आईलाइनर है और बहुत बेस्ट आया है। मैं इसे ओपन करके आपको लगा के दिखाती हूँ। फ्रेंड्स, इससे पहले भी मैंने यही आईलाइनर मंगाया था, बहुत अच्छा वर्क कर रहा था और बहुत अच्छे क्वालिटी का मुझे मिला था। आप चाहें तो इसे फ्लिपकार्ट से परचेस कर सकते। आप देख सकते हैं मैंने इसे हाथों पे लगा के दिखाया है, ये बहुत बेस्ट है। आप चाहें तो इसे परचेस कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, फाइनली मैं अपने मायके पहुंच चुकी हूं। मुझे आए हुए 1 घंटे हो चुके हैं। शाम के बज रहे हैं 5। यहाँ पे रात के डिनर की तैयारी चल रही है। सिस्टर खाना बना रही है और डिनर में बन रहा है खीर, दाल वाली पूड़ी और चिकन। ये हम सब का फेवरेट है, इसलिए सिस्टर यहाँ पे बना रही है। हम सब आज बहुत इंजॉय करने वाले हैं। आप सबको मेरा ब्लॉग कैसा लगा, मैं थोड़ी थोड़ी क्लिप इसमें ऐड कर रही हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करिएगा। और मेरा आज का ब्लॉग आप सबको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा।
फ्रेंड्स मैं छत पे आ चुकी हूँ, आप देख सकते हैं मेरे छत से यहाँ का व्यू कितना मस्त दिखता है, आप देख सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है छत पे आके। तो फ्रेंड्स मैं वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ।